नमस्कार दोस्तों welcome back to 48 automobiles. मैं हूं आपका होस्ट रोहित, अपने भाई करण के साथ। आज आपके लिए एक और बहुत ही बढ़िया प्रीमियम सीरीज़ का वीडियो लेके आने वाला हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं the all new Land Rover Range Rover Velar R dynamic S model है ये। डीजल में आती है कार। आपको इसका पूरा वॉक अराउंड वीडियो दिखा देते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो definitely like share comment and subscribe. Subscribe करे बगैर और लाइक करे बगैर डेफिनेटली मत जाना दोस्तों, आपको अच्छे ऐसे ही क्वालिटी कंटेंट लेके आके देता रहूँगा। टू the Bangalore audience, अगर आपको कार देखनी है, खरीदनी है, you can definitely come down to Shakti J L R. उनका address information and all the other contact details आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाता है। अब चलिए इस गाड़ी का पूरा वॉक अराउंड रिव्यू करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप इसका फ्रंट का लुक देख सकते हो। इसके अंदर आपको टिपिकल Range Rover की ग्रिल मिल जाती है, landrover की ब्रांडिंग दिख जाएगी आपको यहाँ पे, Range Rover की यहाँ पे आपको ब्रांडिंग दिख जाती है। आपको इसके अंदर डिजिटल एलईडी हेडलाइट सेटअप दिया गया है जो कि बहुत ही सुपर्ब, दूर से बहुत ही बढ़िया दिखती है। दूर से ही पता चल जाएगा कि आपको Range Rover आ रही है सामने से। अब अगर आप इसका पूरा बम्पर देखते हो तो आपको very well scooped well design bumper मिल जाता है। बम्पर के अंदर आपको वॉशर्स भी मिल जाते हैं, हेडलाइट वॉशर्स। यहाँ पे आपको डिज़ाइन एलिमेंट दिए गए हैं जो कि काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं। फ्रंट पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। इसी के अंदर अगर आप यहाँ पे देखते हो तो आपको फॉग लैंप्स मिल जाएंगे, वो भी एकदम नीटली टक्ड इन अवे। यहाँ पे आपको आर डायनामिक की ब्रांडिंग मिल जाएगी, फ्रंट पार्किंग सेंसर्स मिल रहे हैं। और ये जो है नीचे ये sporty design element add on किया गया है जो कि काफ़ी सुपर्ब दिख रहा है। यहाँ पे नीचे आपको कैमरा भी दिख जाएगा 360 डिग्री, क्योंकि इसके अंदर three three D surround camera मिल जाता है। अब सबसे पहले आप अगर इसका पूरा लुक देखते हो, ऑफ the bonnet आपको दो क्रीज लाइंस दी गई है, बहुत ही नीट एंड नाइस लुक आता है सामने से इसका। यहाँ पे भी आपको Range Rover की ब्रांडिंग दिख जाएगी। अब इसके साइड की ओर जाके देखते हैं साइड से कैसे दिखती है कार। अब इसका साइड का आप लुक देख सकते हो, इसका जो डायमेंशन है आपको यहाँ पे फ्लैश करते हुए दिख जाएंगे। साइड में अगर आप देखते हो तो आपको इसके अंदर 20 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, 255 50 आर ट्वेंटी इंचेस के अलॉय व्हील्स दिए गए हैं सिल्वर कलर में, बहुत ही सुपर्ब दिख रहे हैं। यहाँ पे पूरा साइड में डिज़ाइन एलिमेंट दिया गया है। अगर आप इसके पूरा ओ आर वी एम्स देखते हो तो with L E D turn indicators मिल जाते हैं। नीचे आपको 360 डिग्री कैमरा भी मिल जाएगा, फ्लश डोर हैंडल्स मिल जाते हैं। ए पिलर जो आपको पूरा पियानो ब्लैक फिनिश में मिलने वाला है, B pillar and C pillar as well. अगर आप इसके डोर्स देखते हो, डोर्स भी देखिए कितने एकदम नीटली टक्ड इन डोर्स दिए गए हैं। यहाँ पे आपको पूरा जो डिज़ाइन एलिमेंट ब्लैक कलर की दी गई है, बहुत ही सुपर्ब दिखते हैं दोस्तों। ये देखिए, ये डोर साइज देखिए इसका, बहुत ज़्यादा क्लासी और अल्टीमेट बड़ा सा डोर मिल जाता है इसके अंदर। बाकी अगर यहाँ पे आप पीछे देखते हो क्वार्टर ग्लास मिल जाता है। यहाँ पे भी ये जो डिज़ाइन है बहुत ही अच्छा स्ट्रेट क्रीज लाइंस दी गई है। पीछे से अगर आप यहाँ से साइड से देखोगे तो आपको sibling of the new Range Rover ज़रूर ज़रूर लग जाएगा। अब इसके रेयर की साइड में जाके देखते हैं आपको रेयर में क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं। तो इसका रेयर का लुक देख सकते हो आप, इसमें आपको एलईडी टेल लैंप्स मिल जाती है, एकदम स्लीक एलईडी टेल लैंप्स दी गई है। Range Rover की ब्रांडिंग मिल जाएगी, landrover की ब्रांडिंग मिल जाएगी।
यहाँ पे आपको Velar की भी ब्रांडिंग दिख जाती है। इसका बम्पर देख सकते हो, बॉडी कलर्ड एंड आपको सिल्वर कलर का बम्पर मिल जाता है। रिवर्स सेंसर्स मिल जाते हैं इसके अंदर। और अगर आप यहाँ पे देखते हो तो आपको वाइपर, वॉशर, डिफॉगर तीनों भी चीज़ें मिल जाएगी। हाई स्टॉप लैंप दिख जाएगा आपको। और ऊपर अगर आप यहाँ पे देखते हो तो आपको शार्क फिन एंटीना दिख जाएगा। This is what it is from the rear. यहाँ पे भी आपको पूरा ये जो black design element add on किया गया है, आपको थोड़ा पील करके दिखा देता हूँ। इसकी वजह से क्या होता है, बहुत ही अच्छी आपको फ्लोटिंग रूफ लाइन लगती है पीछे से। अब इसको आपको ओपन करके दिखा देते हैं बूट स्पेस इसका। इसमें भी आपको पीछे कैमरा दिख जाएगा। Let me open the boot space. अब आप इसका पूरा बूट स्पेस देख सकते हो, काफ़ी अच्छा बूट स्पेस मिल जाता है, बहुत सारे सामान ईजिली आ जाएंगे इसके अंदर। आपको इसके अंदर स्पेयर व्हील भी मिल जाता है, spare wheel size two fifty five fifty R twenty के। और इसके अंदर आपको ऐसे स्लाइड ओवर पार्सल ट्रे भी मिल जाता है और आप बोल सकते हो इसको ब्लाइंड्स भी मिल जाते हैं जिसके अंदर आपके सामान नहीं दिखने वाले हैं। पावर टेल गेट ओपनर भी मिलता है एज वेल एज क्लोजिंग। तो ये तो हो गई इसकी रेयर की बातें। अब इसके ड्राइवर साइड में चल के देखते हैं आपको क्या-क्या फीचर्स मिलने वाले हैं। अब इस कार में आपको एयर सस्पेंशन मिल जाते हैं, तो कार को आप ऊपर नीचे कर सकते हो एज पर the terrain. अब इसके इंटीरियर्स की ओर चलते हैं। आप देख सकते हो फुली ब्लैक लेदर इंटीरियर्स मिल जाते हैं आपको इसके अंदर। फोर डोर पावर विंडोज़ मिल जाते हैं, मेमोरी सीट फंक्शंस मिल जाते हैं, ओ आर वी एम के कंट्रोल्स मिल जाएंगे, bottle holders and cup holders मिल जाते हैं आपको। यहाँ पे थोड़ा बहुत सामान रखने के लिए जगह दी गई है। स्पीकर वेंट्स मिल जाएंगे। इसके अंदर आपको मेरिडियन का साउंड सिस्टम मिलता है। अब चलिए अंदर जाके देखते हैं आपको कैसी space and how luxurious is the cabin वो दिखा देते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आप देखोगे तो आपको इसके अंदर इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ड्राइवर सीट्स मिल जाती है। अब इसके अंदर बैठते हैं and will see the interiors. अब दोस्तों आप इस कार के सीट्स देख सकते हो, फुली लेदर सीट्स मिल जाती है आपको, बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल सीट्स मिलने वाली है आपके long highway trips and all are going to be really comfortable. And साथ में आपको ये जो चारों सीट्स है you get electrically adjustable seats. दोस्तों अब आप इस कार का पूरा इंटीरियर्स देख सकते हो। इसके अंदर आपको फुली लेदर इंटीरियर्स मिल जाता है, black colour leather with white stitching, sleek AC vents मिल जाते हैं आपको इसके अंदर, सॉफ्ट टच मटेरियल पूरे कैबिन में मिलने वाला है। इसके अंदर आपको मेरिडियन साउंड सिस्टम मिल जाता है। ये पूरा आप इसका P V Pro Plus display देख सकते हो, टच स्क्रीन डिस्प्ले है। You get all the information like Android Auto, Apple CarPlay, navigation, वो सब मिल जाएगा। अपार्ट फ्रॉम that आपके फोर बाई फोर के कंट्रोल्स सब मिल जाते हैं इसके अंदर। So all that is there in this particular touch screen. बहुत कुछ आपको इन्फॉर्मेशन इस टच स्क्रीन में मिल जाता है। बाकी नेक्स्ट अगर यहाँ पे देखते हो तो आपके क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाते हैं, आपको फोर जोन क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है। आप इसके एयर सस्पेंशन को भी यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हो। आपका गियर नॉब सेलेक्टर यहाँ पे आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट अगर आप देखते हो तो आपको यहाँ पे कप होल्डर मिल जाता है। This is all stickering my friends, मतलब अगर आप स्टिकर निकाल के देख सकते हो पूरा ब्लैक कलर का रहने वाला है। Now because it is a brand new car, कुछ करेंगे नहीं हम इसको। यहाँ पे भी आपको कप होल्डर मिल जाएगा और, uh, सिगरेट, uh, लाइटर भी मिल जाता है आपको यहाँ पे। अब आपको इसका आर्मरेस्ट दिखा देते हैं। आप ओपन करके आप देख सकते हो इसके अंदर चार्जिंग सॉकेट दिए गए हैं, आपके फ़ोन वगैरह चार्जिंग पे रख सकते हो इसके अंदर।
नेक्स्ट अगर आप यहाँ पे देखते हो तो आपको सॉफ्ट ओपनिंग ग्लव बॉक्स मिल जाएगा, जिसके अंदर काफ़ी डीप जगह है, बहुत सारा सामान आराम से आ जाएगा इसके अंदर। अब दोस्तों आप इसका पूरा स्टेयरिंग व्हील देख सकते हो, आपको fully leather wrap steering wheel मिल जाता है, क्लासिक Range Rover का स्टीयरिंग व्हील मिल जाएगा। इसके अंदर आपको ऑडियो एंड कॉल कंट्रोल्स मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको क्रूज कंट्रोल मिल जाएगा। पीछे अगर आप देखते हो तो आपको पेडल शिफ्टर्स मिल जाते हैं और ये जो डिज़ाइन एलिमेंट है काफ़ी अच्छा दिया गया है, क्लासिक Range Rover की लुक एंड फील आ रही है इसके अंदर। अब ये जो कार है आपको एट एयरबैग्स के साथ में मिल जाती है। यहाँ पे आपको लाइट के स्टॉक्स मिल जाते हैं और यहाँ पे अगर आप देखते हो तो आपको वाइपर के स्टॉक्स मिल जाएंगे। अब आप इसका पूरा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देख सकते हो, आपको part analogue part digital instrument cluster मिल जाता है। लेफ्ट में आपको स्पीडोमीटर मिल जाएगा, राइट में आपको टैकोमीटर मिल जाता है और बीच में बड़ी सारी स्क्रीन मिल जाती है, that is the digital screen. तो दोस्तों बड़े ही आराम से आके बैठ चुका हूँ इस कार के अंदर में। सुपर्ब नी रूम मिल जाता है आपको, हेडरूम भी बहुत ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। तीन लोग बड़े आराम से बैठ सकते हैं, बट then या this is a proper two seater. बीच में किसी को बैठाना तो आप बैठा सकते हो। You get this armrest as well. इसके अंदर आपको दो कप होल्डर्स मिल जाते हैं और यहाँ पे दो चार्जिंग सॉकेट्स दिए गए हैं यू एस बी सी के, which is a big big thumbs up. Adjustable headrests and next if you see यहाँ पे आपको डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है। यहाँ पे आपको फाइव वोल्ट का again charging socket as well, a magazine holder, a very good interiors car space आप बोल सकते हो इसके अंदर। You get really good comfort of sitting in the seats और ये जो सीट्स है आपको रिक्लाइनेबल भी है, इलेक्ट्रिकली रिक्लाइन सीट्स मिलती है इसके अंदर। अब इस कार के इंजन की बात कर लेते हैं। This particular model gets a two litre diesel engine. इसके जो पावर फिगर्स है आपको यहाँ पे फ्लैश करते हुए दिख जाएंगे। अब इस कार की प्राइसिंग के बारे में बात कर लेते हैं। एक शोरूम की जो कीमत है आपको eighty nine lakh forty one thousand से शुरुआत हो जाती है and then on that you get different packs और डिफरेंट चीज़ें जो आप ऐड ऑन कर सकते हो in terms of services and all that. तो या that is what it is. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो definitely like, share, comment and subscribe. To the Bangalore audience, अगर आपको कार देखनी है, खरीदनी है, you can definitely come down to Shakti J L R. Until our next video, drive safe, be safe, be responsible. Peace, bye. जय हिंद, जय भारत।